Hello friends, welcome to SANUSHAA channel. आज sanushaa आपके लिए लाया है TSA lock। आज हम बताएंगे TSA lock को सेट कैसे करते हैं, इसमें अपना पासवर्ड सेट कैसे करते हैं और TSA lock होता क्या है। जब भी हम कोई लगेज परचेस करते हैं तो हम देखेंगे वहाँ पे दो टाइप के लॉक होते हैं, एक नॉर्मल combination lock होता है, एक TSA lock होता है। जब हम इंडिया में कहीं ट्रैवल करते हैं तो हमें नॉर्मल combination lock वाले लगेज खरीद सकते हैं, लेकिन जब हम आउट ऑफ इंडिया कहीं ट्रैवल करेंगे तो हमें प्रेफर करना चाहिए TSA lock वाला लगेज। TSA का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन। ये इसलिए होता है TSA lock क्योंकि अगर हम स्पेशली यूएस या कनाडा जैसी कंट्री में ट्रैवल करते हैं तो वहाँ के अथॉरिटी जो है, एयरपोर्ट अथॉरिटी, वो आपका लगेज कभी भी कैसे भी चेक कर सकती है। तो उसके लिए अगर आपके लगेज में TSA lock होगा तो वो यहाँ पे आप देख रहे होंगे की का पॉइंट है, वहाँ पे अपना मास्टर की लगा के इसे ओपन कर सकती है और लगेज को चेक करके वापस आपको दे सकती है। लेकिन अगर आपका ये TSA luggage नहीं होगा, TSA lock वाला लगेज नहीं होगा, तो वो आपका लॉक तोड़ सकती है। तो बेटर है कि जब भी आउट ऑफ इंडिया आप ट्रैवल करें, TSA lock वाला ही लगेज खरीदें। TSA lock का अब हम बताएंगे कि इसका पासवर्ड सेट कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि जब हम लगेज खरीदते हैं तो इसका नॉर्मल पासवर्ड होता है ट्रिपल ज़ीरो, जिस पे ये लगेज ओपन होता है। अभी हम अगर ट्रिपल ज़ीरो है, हम इसका डिजिट आगे पीछे कर सकते हैं, तो ये देखिए लॉक है, ये ओपन नहीं होगा। लेकिन हम इसको वापस ट्रिपल ज़ीरो पे करेंगे तो ये देखिए लॉक ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए अभी इसका ट्रिपल ज़ीरो पे नॉर्मल सेट है। अब हम बताएंगे कि इसका ये पासवर्ड चेंज कैसे करेंगे। आप जब भी इसका पासवर्ड चेंज करना है, इसके थ्री स्टेप है, आप उसको याद रखिए ताकि ये आप इजीली समझ सकते हैं। अगर हमें इसका पासवर्ड चेंज करना है तो पहला स्टेप है प्रेस रीसेट बटन। तो पहला है, पहला हेडिंग है प्रेस, दूसरा है स्टेप है रीसेट, तीसरा स्टेप है पुश। अब हम जो प्रेस है रीसेट बटन, ये देखिए यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक छोटा सा रीसेट बटन है, इसको प्रेस करेंगे, इसमें आवाज़ आएगी। ये है प्रेस। अब प्रेस कर दिया है। अब दूसरा स्टेप है रीसेट। रीसेट, हमें अपना पासवर्ड रीसेट करना है। हमने अपना पासवर्ड इसमें रीसेट कर दिया ट्रिपल वन।
ट्रिपल वन कर दिया। अब पुश, थर्ड स्टेप है पुश, ये खट से आवाज़ आ गई। अब ये इसी पे ही हमारा लॉक ओपन होगा। अब जब भी हम इसको कहीं कोई और डिजिट कर देते हैं तो ये लॉक ओपन नहीं होगा। ये देखेंगे आप, ये ओपन नहीं हो रहा है। और वापस हम इस पर करेंगे, देखिए ओपन हो गया। इसका मतलब है हमारा इसमें पासवर्ड सेट हो गया है। तो हम समझ सकते हैं कि आपको समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया, हम फिर से वापस इसको ट्रिपल ज़ीरो पे सेट करेंगे। आप देख रहे होंगे पहला स्टेप है प्रेस रीसेट बटन, फिर सेट पासवर्ड, रीसेट आपको पासवर्ड करना है। हम वापस यहाँ पे ज़ीरो कर देते हैं, ये वन ज़ीरो है, ज़ीरो पे कर देते हैं और पुश, ये खट से आवाज़ आई, पुश कर दिया। इसका मतलब है हमारा ये पासवर्ड इसमें सेट हो गया ट्रिपल ज़ीरो। तो हमें उम्मीद है कि आपको ये समझ आ रहा होगा। कभी-कभी क्या होता है कि ये TSA lock का ये ख़राब हो जाता है तो हमको वापस कंपनी में बात करनी पड़ती है और बहुत परेशानी हो जाती है कि हमारा लगेज ख़राब हो गया या थोड़ा पुराना है तो कंपनी भी मना कर देती है सर्विस के लिए, तो हमें बहुत परेशानी होती है। उस कंडीशन में आप ये लॉक चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा TSA lock आपको मार्केट में भी मिल जाएगा। और उसको चेंज कैसे करना है हम आपको बता रहे हैं। आप ये जब भी लगेज खोलेंगे, अभी हम आपको लगेज खोल के दिखा रहे हैं। आप ये लगेज खोलेंगे, इसके अंदर के साइड जो चेन है यहाँ पे आपको देखेंगे पेज से ये लॉक लगा हुआ है। आप नया लॉक परचेस करके ये अपना स्क्रू ड्राइवर से इसको ओपन करके और नया लॉक सेट कर सकते हैं। हमें उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिए और हमारे चैनल sanushaa को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.